ghazipur से मां बेटी के Double Murder से सनसनी फैल गई। सूचना पर पुलिस पहुंची, दोनों शवों को कब्जे में लिया गया और पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया गया। वारदात के पीछे जमीन संबंधी विवाद बताया जा रहा है। हालांकि पुलिस ने अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। ये सनसनीखेज वारदात मोहम्मदाबाद थाना क्षेत्र के कठउत गांव की बताई गई।
बाबा कहाँ बना वो यहीं के बाबा कहाँ? बाबा को बुलाओ, सही बता।
ghazipur के मोहम्मदाबाद थाना का इस गांव में जो है एक पचहत्तर साल की महिला और लगभग पैंतीस चालीस साल की दूसरा महिला, दोनों महिलाओं का गला दबा के मारने वाला घटना है। इसमें दो महिलाओं का मृत्यु हुई है। इसमें घटनास्थल पर मैं पहुंच गया हूं और कप्तान साहब और एडिशनल एस पी साहब पहुंचे हैं। और अभी तक जो प्रकरण का प्राथमिक संज्ञान लेते हुए हम लोग पूरा प्रकरण का जांच पड़ताल किया जा रहा है।
शाहजहांपुर के पेइंग गेस्ट में उस वक्त हड़कंप मच गया जब पुलिस ने छापा मारते हुए सात जोड़ों को हिरासत में लिया। बताया जा रहा है कि एक पार्टी के नेता का ये पेइंग गेस्ट हाउस है और पुलिस ने सभी जोड़ों को थाने लेकर आई। घटना के बाद मैनेजर और गेस्ट हाउस का मालिक फरार है।
हाउस है जिसकी पहले सूचना मिल रही थी, यहाँ पर ये कमरे प्रोवाइड कराते हैं जो स्त्री पुरुष अवैध रूप से संबंध बनाने के लिए आते हैं। इस सूचना पर वहाँ ने पुलिस ने रेड की थी तो रंगे हाथ कुछ लोग वहाँ पकड़े गए हैं और गेस्ट हाउस के खिलाफ और वहाँ पर जो लोग पाए जा रहे हैं उनके खिलाफ बहुत कठोर कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी।
मुरादाबाद में रोडरेज की घटना के बाद बाइक सवार युवकों की दबंगई सामने आई। दबंगों ने स्कूटी सवार युवक की जमकर पिटाई कर डाली और उसके बाद दबंग मौके से फरार हो गए। मामला गल शहीद इलाके का है। रोडवेज बस अड्डे के पास ये घटना हुई, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है।